दोस्तों आप सभी इस बात को तो जानते ही होंगे कि इस अर्थ या इस पृत्वी पर रहने वाले लगभग सभी जीव चाहे वो समुत्र में रहते हो या फिर जमीन पर सभी अपनी लाइफ में शारीरिक संबंद या सेक्शुल रिलेशन तो सरूर बनाते हैं वैसे भी किसी भी जीव का वंश बिना सेक्शुल रिलेशन के आगे नहीं बढ़ सकता लेकिन हमारी इस पृत्वी में एक जीव ऐसा भी है जो बिना किसी सेक्शुल रिलेशन के हजारों साल तक चीवित रहता है और आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे एक ऐसे चीव को जो अपनी लाइफ में कभी किसी के साथ सेक्शुल रिलेशन्शिप नहीं बनाता है और फिर भी सद्यों तक जिन्दा रहता है तो चलिए देर ना करते हुए शुरू करते हैं आज की इस अमेजिंग वीडियो को लेकिन उससे पहले आप से एक छोटी से रिक्वेस है अगर आपने अब तक इस चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल सबस्क्राइब करके बेल आइकन दबा ले ताकि आप तक हमारी वीडियो सबसे पहले पहुंचे चलिए अब आगे बढ़ते हैं किसी भी तरह के सेक्शुल रिलेशन के बिना जिन्दा रहने वाले जीवों को Modern Science की भाषा में अलैंगिक जीव या असेक्शुल कहते हैं पृत्वी पर रहने वाले बहुत ही कम ऐसे जीव हैं जो अलैंगिक है और इनी जीवों में से एक बीटल घुन भी है ये जीव अन्य जीवों की तुरना में बहुत अलक होता है अगर बात इसकी लंबाई की की जाये तो इसकी लंबाई लगभग एक मिली मीडर के 5 में हिस्से के पराबर होती है। और इस जीव को वैज्ञानिकों के द्वारा OPL.A. NOVA नाम दिया गया है। OPL.A. NOVA के संबंद में ये देखा जाता है कि इस जीव को प्रकृती ने बेहत ही रहस्य मई तरीके से बनाया है। ऐसा इसलिए क्योंकि OPL.A. NOVA जीव की प्रजाती में मेल होते ही नहीं है। दुनिया भर के साइंटिस ने इस जीव पर अपनी रिसर्च की है और वे इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि OPL.A. NOVA जीव सभी से अपनी प्रजनन संबंधी जानकारियों को कहीं ना कहीं छुपाएं रहता है। इसी वज़े से साइंटिस ये पता नहीं कर पा रहे है कि बिना मेल जेंडर के ये प्रजाती प्रजनन कैसे कर रही है और कैसे ये जाती एक लंबे समयकाल तक जीवित रही है। और मादा के द्वारा एक नए जीव को जन्म मिल जाता है। आज तक की साइंस में इनी माध्यमों को जनन का आधार माना गया है। लेकिन उपेला नोवा बीटल घुन जीव के जनन संबंध में ऐसे कोई भी माध्यम नहीं देखे गए हैं। और इसी वज़े से अभी तक ये जीव सभी साइंस के लिए एक ऐसी अनोखी पहेली बना हुआ है। जिसे सुलजा पाना अभी तक किसी भी साइंटिस के लिए संभव नहीं हो पाया है। उपेला नोवा बीटल घुन जीव के संबंध में युनिवरस्टी ओफ कोलोन और गॉटिंजन के साइंटिस के टीम और साथ ही डॉक्टर अलेक्सेंडर ब्रैंट ने एक स्टडी की। इस्टडी करने के बाद उन्होंने दुनिया के सामने एक ऐसी बात को पेश किया जिसे सुनने के बाद सभी लोग हैरान हो गए। उन्होंने स्टडी में बताया कि ओपेला नोवा बीटल गुन अपने जीवन में बिना किसी शारिरिक संबंद के हजारों साल या फिर लाखों साल तक जिन्दा रह जाता है। साइंटिस द्वरा बताई गई इस बात ने लोगों को हैरान तो किया ही साथ ही में अब ये सवाल उठने लगा कि जब वो पेला नोवा बीटल गुन अपने जीवन काल में कोई शारिरिक संबंद बनाता ही नहीं तो इसका जर्म कैसे होता है। अगर बात इस प्रित्वी की करें तो बिग बैंग से हमारी प्रित्वी बनी और उसके बाद सबसे पहले एक कोशिकी जीव इस प्रित्वी के एंवार्टमेंट में बने। फिर उसके बाद एक कोशिकी जीव से बहु कोशिकी जीव बने। जीवों के evolution के संबद में पहले से ही male and female देखने को मिलते हैं और male female के मिलन से ही आगे जाकर संतान बन पाती है प्रजनन की इस क्रिया में नर का वीर मादा के अंड़कोश में इंटिमेट होने के समय पहुच जाता है male and female के मिलन से होने वाली संतान लैंगिक जनन की श्रेणी में आती है लैंगिक जनन की श्रेणी में बहुत से जीवाते हैं और इनी जीवों में से एक जीव इनसान भी है लेकिन हैरानी की बात ये है कि उपेला नोवा बीतल घुन में नर नहीं पाय जाते हैं इसलिए ये जीव लैंगिक जनन करने वाले जीवों की सूची में नहीं आता लैंगिक जनन में दो विपरीद लिंग नर मादा का होना जरूरी होता है क्योंकि उन दोनों में ही क्रोमोसोम्स के दो जोड़े उपलब्ध होते हैं और जब male and female intimate होते हैं तो 23 जोड़े क्रोमोसोम्स male and female से उनके होने वाली संतान में आ जाते हैं जिस वज़े से ही माता पिता के समान ही संतान देखी जाती है वहीं दूसरी और पाधपों में प्रजनन की बात करें तो पौधों में पराकणजल, मधुमक्खी या छोटे पक्षियों के माध्यम से हो जाता है जिसके फलसरूप हमें नए पौधे देखने को मिलते हैं पर बात अगर अलैंगिक जीवों की करें तो इन में क्रोमोसोम्स नहीं होता क्योंकि लैंगिक जनन की समान अलैंगिक जनन में मेल और फीमेल देखने को नहीं मिलते हैं अलाइंगिक जनन के अंतरगत जो जीवाते हैं वे अपने समान किसी अन्य जीव को नहीं बलकि खुद का ही क्लोन बनाते हैं लेकिन साइंटिस्ट इस बात को लेकर और परिशान हो गए हैं कि ओपेला नोवा बीटल गुन अलाइंगिक जीवों से भी अलग है क्योंकि ये अपने समान क्लोन की क्लोनिंग प्रक्रिया में भी परिवर्थन करके क्लोन के जीन कोड में परिवर्थन ले आता है और उपेला नोवा बीटल घुन की इसी खूबी की वज़े से ये जीव लैंगिक और अलैंगिक जीवों में से किसी भी श्रेडी में नहीं आता इसके अलावा इस जीव की एक और खूबी है वो ये कि ये जीव वाता वरण में होने वाले परिबर्तनों के अनुसार खुद को ढाल कर आसानी से जीवित रह लेता है ये खूबी इसे सभी जीवों से एक गम अलग बना देती है अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शियर करना ना भूले अगर आप हमें कोई सुझाव देना चाते है तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दे और अब तक आपने हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर बेल आइकन भी दबा ले ताकि हमारी ऐसी ही अमेजिंग वीडियो आप तक लगातार पहुंचती रहे तो मिलते हैं अगली शांदार वीडियो के साथ तब तक देखते रहे चैनल यू थिंक हिंदी